दोस्तो हमारी दुनिया में ऐसे जानवरों की कोई कमी नहीं है जो शेर को पल भर में मोद के घाट उतार देगा पर फिर भी हमारी इस दुनिया में ऐसा माना जाता है कि शेर का मुकाबला कोई जानवर नहीं कर सकता लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे जानवरों को दिखाने वाले हैं जिनके सामने शेर कुछ भी नहीं और वो शेर को पल भर में मोद के घाट उतार सकते हैं और लास्ट वाली क्लिप आपको पूरी तरह से हेरत में डाल देगी तो दोस्तो आज की ये वीडि हैं कि अफ्रीका के जंगल में मासूम जानवरों का शिकार करने वाला शेर प्रतेक साल दर्जनों की संख्या में इस कुखार मगरमच का आसानी से शिकार हो जाता है शेर के जबड़े की ताकत की अपेक्षा मगरमच के जबड़े की ताकत बहुत ज़्यादा होती है जिसके चुंगल में अगर कोई जानवर एक बार फस जाता है तो उसकी मोद बिल्कुल तै हो जाती है जहां शेर विल्ड बिस्ट जैसे जानवरों का शिकार करने के लिए पूरे जुंड का इस्तमाल करते हैं वही मगरमच अकेला इन्हें कई भागों में चीर फाल कर रख देता है और इसी वज़े से मगरमच को अफरीका के जंगलों का सबसे कुरूर शिकारी माना जाता है दोस्तों आप यह सुनकर चोक जाएंगे कि भालू धर्ती पर मौजूद सबसे ज़्यादा ताकतवर और मासा हरी जीव है जो शेर और बाग जैसे खतरनाक शिकारियों को भी पल भर में मोद के घाट उतार सकता है इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि एक अकेला शेर कभी भी अकेले भालू पर हमला करने की गलती नहीं करता और इसी वज़े से आज तक इन दोनों को आपस में लड़ते हुए एक या दो बार के अलावा कभी नहीं देखा गया भालू का वज़न और ताकत शेर की अपेक्षा लगभग तीन गुना जादा होता है शेर के पंजे का नाकून लगभग देड़ इंच का होता है तो वहीं भालू के पंजे का नाकून लगभग 6 इंच से भी जादा होता है जो शेर को पलभर में चीर कर रख सकता है और इसके अलावा भालू शेर की अपेक्षा काफी बुद्धिवान होते हैं जिसके सामने शेर का टिक पाना लगभग नामुमकिन होगा दोस्तो आप सबने कई बार देखा होगा कि शेर का एक पूरा जुंड एक छोटे से हाथी के बच्चे को मिलकर मारने की कोशिश करता है क्योंकि इन शेरों के पास इतनी हिम्मत कहा है कि ये किसी बड़े हाथी का सामना कर सके क्योंकि दोस्तो हाथी जंगल का सबसे विशालकाय और ताकतवर जानवर माना जाता है जो शेर को पल भर में ही मोद के घाट उतार सकता है फिर भी हाथी इन शेरों से उलजने का प्रयास नहीं करते क्योंकि ये ज़्यादा तर शान्त ही रहते हैं पर अगर शेर गलती से इनके इलाके में किसी जानवर का शिकार करने की कोशिश करते हैं तो ये गलती शेर के लिए मोद का कारण बन जाती है क्योंकि हाथी को शोर शराबा बिलकुल पसंद नहीं होता और इसी वज़े से हाथी शेर को मारने के लिए तुफान की तरह तूट पड़ते हैं और अगर कभी शेर इनकी पकड में आ जाते हैं तो उनकी मौत तय हो जाती है इसका अंदाजा आप इसी तस्वीर से लगा सकते हैं तो दोस्तो ये थे जंगल के सबसे खतरनाक जानवर जिनके सामने शेर कुछ भी नहीं और अगर कभी भी अकेले शेर का मुकाबला इनसे हो जाता है तो शेर की मौत बिल्कुल तय मानी जाती है इसके अलावा और भी जंगल में एसे कई जानवर है जिनका सामने शेर कुछ भी नहीं और उन सभी जानवरों के बारे में जानने के लिए आपके अपने चैनल रहस एंड नेचर को सस्क्राइब करना न भूलें अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेर और कमेंट करें साथ ही आपके अपने चैनल रहस एंड नेचर को सस्क्राइब कर बेल के आइकन को भी प्रेस कर दो ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद